कार्यक्रम की अगली कड़ी को बढ़ाते हुए अब मैं मिलवाना चाहूँगी madhya pradesh की ऐसी प्रतिभाओं से जिन्होंने संघ लोक आयोग की परीक्षा में सफलता प्राप्त कर न सिर्फ अपने सपनों को पूरा किया अपितु पूरे प्रदेश का गौरव बढ़ाया है। सबसे पहले मंच में आमंत्रित करना चाहूँगी सुश्री जागृति अवस्थी जी को, जिन्होंने UPSC 2020 में महिला उम्मीदवार में टॉपर रही और ओवरऑल इन्होंने दूसरा स्थान प्राप्त किया है। जागृति जी की स्कूली शिक्षा महर्षि विद्या मंदिर रतनपुर bhopal से हुई है और उच्च शिक्षा इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग करी है इन्होंने Maulana Azad national institute of technology Bhopal से। जागृति की इस उपलब्धि ने न सिर्फ उनके माता-पिता बल्कि पूरे प्रदेश का नाम रोशन किया है। तालियों से स्वागत करेंगे जागृति जी का।
नमस्कार। माननीय मुख्यमंत्री महोदय, माननीय मंत्री उच्च शिक्षा, प्रमुख सचिव, उपस्थित अभिभावक एवं मेरे प्रिय मित्रों, हर्ष का विषय है कि आज हम सभी को यहाँ आमंत्रित किया गया है एवं इस आयोजन सफलता के मंत्र में हमारा उत्साहवर्धन किया जा रहा है। मुझे ज्ञात है कि इस आयोजन का उद्देश्य उन सभी अभ्यर्थियों को प्रेरित करना है जो लोक सेवा में अपना करियर बनाने की रुचि रखते हैं। सामाजिक क्षेत्र में ज़मीनी स्तर पर काम करने की रुचि के कारण मैंने लोक सेवा में अपना करियर बनाने का निर्णय लिया। लोक सेवा में ग्रामीण क्षेत्रों के विकास, महिला सशक्तिकरण एवं स्कूली शिक्षा में मेरी विशेष रुचि है। आज मैं आप सभी के साथ वो प्रमुख बिंदु बांटना चाहती हूँ जिन्होंने मेरी सफलता में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। सर्वप्रथम परीक्षा के प्रारूप को समझना चाहिए। वेबसाइट पर दिए हुए सिलेबस, पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों को समझिए। परीक्षा की क्या मांग है, किस तरीके के, अ, संसाधनों को रेफर करने की ज़रूरत है, ये निर्णय आप इस तरह के एनालिसिस से ले सकते हैं। निरंतर प्रयास करिए एवं पुनरावृत्ति करते रहिए। अभ्यास कीजिए, अपनी कमियों को पहचानिए एवं उन कमियों को दूर करने में प्रयत्नरत रहिए। एक एक करके जब सभी कमियां दूर हो जाती हैं तो शत प्रतिशत परिणाम निकल करके आ जाता है। किंतु सबसे महत्वपूर्ण बिंदु आत्मविश्वास है। हिम्मत रखिए, यकीन रखिए कि आप यदि सही, सही दिशा में निरंतर प्रयास करें तो आप ज़रूर सफल होंगे। हिम्मत रख करके चुनौतियों के हल निकालिए। उदाहरण के तौर पे यदि आपको आर्थिक परेशानी है तो शासन की छात्रवृत्ति योजनाओं का लाभ उठाइए, किंतु कभी भी अपने लक्ष्य के प्रति अपने रास्ते पर रुकिए मत। हर बाधा से लड़ करके आगे बढ़िए।
सब यहाँ पर जितने भी अभ्यर्थी हैं उनको मेरा यही संदेश है, उत्तिष्ठत प्राप्य वरान निबोधत। उठो जागो, तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य को ना पालो। आप सभी के उज्जवल भविष्य के लिए मेरी मेरी शुभकामनाएं हैं। पुनः आभार कि हमें आप सबने इस आयोजन में आमंत्रित किया एवं हमारा सम्मान किया। जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत धन्यवाद जागृति जी, आपने बहुत ही अच्छा सफलता का मंत्र दिया, उठो जागो, तब तक ना रुको जब तक उस लक्ष्य को प्राप्त करो।